Welcome to class Oxide current affairs. आज है 19 मई 2023 और आज की करंट अफेयर हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला करंट अफेयर अफगानिस्तान से है। अफगानिस्तान में तालिबान ने एक अनाउंसमेंट किया है कि वो मौलवी अब्दुल कबीर, मौलवी अब्दुल कबीर को अपना इंटरिम प्राइम मिनिस्टर और interim head of the cabinet जो है वो डिक्लेयर करेंगे। उन्होंने बेसिकली डिक्लेयर कर दिया है, अनाउंसमेंट कर दी है इसकी। तो पहले तो मैं ये इंटरिम प्राइम मिनिस्टर क्या होता है, मैं थोड़ा ये इंटरिम वर्ड समझाता हूं। जैसे देखो, मान लो कहीं किसी कंट्री में मान लो अगर इलेक्शंस हो रही है और फाइनली मान लो वहां पे अगर प्राइम मिनिस्टर चुना जाएगा, लेकिन जब तक रियल प्राइम मिनिस्टर का चुनाव नहीं होता तो हो सकता है कि कुछ दिनों के लिए, कुछ महीनों के लिए किसी एक पर्सन को टेम्पोररी बेसिस पे प्राइम मिनिस्टर बना दे, तो उसके लिए टर्म यूज करते हैं इंटरिम। तो कुछ दिनों के लिए जो है मौलवी अब्दुल कबीर को बनाया गया है प्राइम मिनिस्टर। ये कुछ दिन हो सकते हैं, कुछ महीने हो सकते हैं। Next current affair, Tata Sons के जो चेयरमैन जो है कौन, नटराजन चंद्रशेखरन। तो इनको फ्रांस का सबसे जो हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है ये इनको जो है ये दिया जा रहा है। तो ये अवार्ड का पहले तो आप नाम थोड़ा सा याद कर लो, ये फ्रेंच वर्ड है, ठीक है। तो ये फ्रेंच वर्ड है, हो सकता है मैं थोड़ा सा गलत में बोलूं, तो कैवलियर डी लेजियन डी ऑन्यूर, तो हो सकता है मैं थोड़ा सा गलत वर्ड मैं बोल रहा हूं बिकॉज ये फ्रेंच वर्ड है। आपको ये याद रखना है कि ये फ्रांस का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है और ये मिल रहा है किसे, टाटा सन जो कंपनी जो है इसके चेयरमैन कौन है, नटराजन चंद्रशेखरन, उनको। नेक्स्ट करंट अफेयर है हमारे, अगर बात करें किरण रिजिजू जो कि हमारे पहले के लॉ मिनिस्टर जो थे, तो यूनियन लॉ मिनिस्टर थे पहले के, उनको हटा करके उनको जो है मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस का पोर्टफोलियो दे दिया गया है। बेसिकली उनको एज ए लॉ मिनिस्टर हटा दिया गया है। तो लॉ मिनिस्टर किनको बनाया है, तो अर्जुन राम मेघवाल। तो अर्जुन राम मेघवाल को बनाया गया है एज मिनिस्टर ऑफ स्टेट, कहां, मिनिस्ट्री ऑफ लॉ में, ministry of law and justice में। तो ये नाम याद रखने हैं आपको। नेक्स्ट करंट अफेयर, एक स्कीम है, बहुत ही इंपॉर्टेंट स्कीम है, production linked incentive scheme, PLI scheme. तो इसका वर्जन टू PLI टू पॉइंट ओ जो है ये लॉन्च हो गया है। ये पीएलआई स्कीम है क्या है, मैं थोड़ा समझाता हूं। आपको पता होगा हमारे कंट्री में काफी सारे इलेक्ट्रॉनिक आइटम जो है वो हम लोग बाहर दूसरे कंट्री से खरीदते हैं, काफी सारा चाइना से खरीदते हैं, लेकिन गवर्नमेंट ये चाह रही है कि ये सब प्रोडक्ट हमारे कंट्री में ही बनाए जाए। तो इसके लिए गवर्नमेंट क्या चाहती है या गवर्नमेंट कर क्या रही है, तो गवर्नमेंट अलग-अलग कंपनी को बोल रही है आप आकर के इंडिया में जो ये है इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स बनाओ, मोबाइल बनाओ, लैपटॉप, कंप्यूटर, टैबलेट ये सब बनाओ और इसके लिए हम आपको सब्सिडी देंगे। तो यही है प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव स्कीम। तो ये जो इसका वर्जन टू लॉन्च हुआ है, इसमें देखो 17,000 करोड़ की जो है वो बेसिकली बजट एलोकेट किया है, इससे हेल्प किया जाएगा उन कंपनीज को ताकि इंडिया में जो है वो अपने प्रोडक्ट बनाए। और इसका डायरेक्ट फायदा हमें एंड आपको मिलेगा क्योंकि हमें प्रोडक्ट जो ये डिजिटल जो आईटी प्रोडक्ट्स जो है ये हमें काफी सस्ते रेट में मिलेंगे।
नेक्स्ट करंट अफेयर है, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने डिक्लेयर किया है कि 26 नवंबर 26 नवंबर को मनाया जाएगा, सेलिब्रेट किया जाएगा वर्ल्ड सस्टेनेबल ट्रांसपोर्ट डे। तो ये याद रखना है कि 26 नवंबर को वर्ल्ड सस्टेनेबल ट्रांसपोर्ट डे के वे में इसे जो है सेलिब्रेट किया जाएगा। नेक्स्ट करंट अफेयर, अब ये थोड़ा सा काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट करंट अफेयर मैंने कुछ दिन पहले 16 मई को दिया था। 16 मई को मैंने करंट अफेयर दिया था कि एक पर्सन है, ठीक है, एक पर्सन है, उनका नाम है जो पी थावा, पी थावा उनका नाम है। तो इन्होंने 26 टाइम्स जो है वो माउंट एवरेस्ट को क्लाइंब कर लिया है और ये जो है ये इक्वल लेवल पे आ गए थे किनके, कामी रीता। तो कामी रीता ने भी उस टाइम तक 26 टाइम्स ही किया था, ठीक है, तो कामी रीता। लेकिन अभी रिसेंट में कामी नीता, कामी रीता जी जो है ये एक बार और माउंट एवरेस्ट को क्लाइंब करके टोटल 27 हो गया है। तो याद रखना है आज तक सबसे ज्यादा माउंट एवरेस्ट को क्लाइंब करना कितना, 26, 27 टाइम्स इनके नाम पे रिकॉर्ड है। तो याद रखना है कामी रीता शेरपा, ठीक है, तो ये नाम जो है आप याद रखो, नेपाल से है ये। Next current affair, ORAN, open radio access network, ये बेसिकली एक प्रोजेक्ट है जो कि बेसिकली 5G वगैरह इन सबसे रिलेट है और इसके कुछ ट्रायल्स वगैरह स्टार्ट हो गए हैं, ठीक है, तो ये दिल्ली में स्टार्ट हुआ है। तो ये बेसिकली ये है कि किस तरीके से कम्युनिकेशन सिस्टम को सुधारा जाए, ये 5G से रिलेटेड है। क्योंकि देखो 5G को स्टार्ट करने में आप देखोगे अलग-अलग जगहों पे काफी सारे टावर्स लगाए जाएँगे, बहुत सारे उसमें टूल्स, इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स, गैजेट्स लगेंगे। तो किस तरीके से वो नेटवर्क का टोटल सेटअप जो है वो इंडिया में ही डेवलप किया जाए, उससे ये रिलेट करता है ये प्रोजेक्ट, ठीक है। तो ओपन रेडियो एक्सेस नेटवर्क, ये रेडियो से आप बेसिकली वो रेडियो मत सोचना, बेसिकली 5G से ज्यादा रिलेट करता है। Next current affair, prime minister Narendra Modi ji जो है इन्होंने वंदे भारत ट्रेन जो है इसका एक और जो है लॉन्च किया है। टोटल अभी तक सेवनटीन, टोटल 17 हो गए हैं, ठीक है। तो सेवनटीन्थ नंबर वाला वंदे भारत ट्रेन सर्विस जो है ये कहाँ लॉन्च हुआ है, ओडिशा में। ओडिशा में ये बेसिकली वेस्ट बंगाल के हावड़ा से जो है वो उड़ीसा के लिए ये जाएगा। वेस्ट बंगाल में टोटल अब तक 2 लॉन्च हो गए हैं और उड़ीसा का ये पहला वाला है। आप पूरे कंट्री के लेवल पे देखो तो टोटल 17 हो गए हैं। नेक्स्ट करंट अफेयर, आपको पता होगा कर्नाटका में रिसेंटली इलेक्शंस हुई थी। अब इसके सीएम का नाम जो है वो अनाउंसमेंट हो गया है। तो जो नए सीएम जो बनेंगे कर्नाटका के वो है कौन, सिद्धारमैया, ठीक है। तो सिद्धारमैया जो है ये बनेंगे सीएम और डिप्यूटी चीफ मिनिस्टर है ना, ये मुख्यमंत्री हो जाएँगे। और जो उप मुख्यमंत्री जो है, डिप्यूटी चीफ मिनिस्टर जो है वो बनेंगे टी के शिव कुमार, तो नाम याद रखना है। नेक्स्ट, मुंबई की रैंकिंग आई है सिक्स्थ, किस मैटर में? तो देखो, आपको पता होगा कि जो भी प्रॉपर्टी वगैरह जो है, इसके दाम जो है दिन पर दिन बढ़ते जाते हैं, है ना? तो इस चीज को लेकर के ना पूरे वर्ल्ड वाइज, पूरे वर्ल्ड वाइज जो है एक सर्वे करवाया है, एक सर्वे किया गया है, एक कंपनी ने किया है। तो टोटल 46, 46, टोटल 46 जो मेजर इंपॉर्टेंट सिटीज है वर्ल्ड में, उनको इन्होंने बेसिकली मेजर किया। और फाइनली उसमें ये देखा कि मुंबई जो है वो सिक्स नंबर पे है एनुअल हाउसिंग प्राइस जो है वो ग्रोथ होने में, कि घरों के दाम कितने बढ़ रहे हैं, प्रॉपर्टी के दाम कितनी बढ़ रही है। तो मुंबई जो है वो सिक्स पोजीशन पे आया है, याद रखना है। तो ये था नाइनटीन्थ मई 2023 current affairs. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कमेंट एंड शेयर करें। इसके अलावा एक और चैनल है जहां मैं जनरल नॉलेज डिस्कस करता हूं, तो उस चैनल को चेक करना बिल्कुल ना भूले, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। Thank you.